जहां बनते हैं देश के गौरव। इंडिया का एकमात्र ऐसा कोचिंग इंस्टीट्यूट जहां कैडेट्स को ट्रेन किया जाता है आने वाले डिफेंस एग्जाम के अनुसार। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का, तो आज ही ज्वाइन करें trishul defence academy.
Part two का पार्ट टू का पहला क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन है the first secretary general of the United Nations. तो इसके ऑप्शंस हम लोग एक बार पढ़ लेते हैं। बैन की मून, टर्गेव लाई, तीसरा ऑप्शन है कोफी अन्नन, चौथा ऑप्शन है एंटोनियो गुटरेस। तो इसका जो सही आंसर होगा वो आंसर होगा, पूछा क्या गया, first secretary general of United Nations. United Nations का फॉर्मेशन कब हुआ था ये याद रखना, 1945 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसका हेडक्वार्टर है आपका वॉशिंगटन डीसी, वॉशिंगटन डीसी, ठीक है। तो और इसके जो पहले सेक्रेटरी जनरल बने थे वो बने थे टिग्रेव लाई। कौन बने थे? टिग्रेव लाई। तो सही आंसर है बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। अच्छा, इसमें आपसे अगर ये पूछा जाए प्रेजेंट में कौन है यूनाइटेड नेशन का सेक्रेटरी जनरल, तो ये भी आपको याद रखना है वो कौन है, प्रेजेंट में है एंटोनियो गुटरेस। ये क्या है प्रेजेंट में, ये कौन है, फर्स्ट सेक्रेटरी जनरल रहे, ठीक है। और ये इनको बोला जाता है first black, first black secretary general, ठीक है, कोफी अन्नन। और काफी लंबे टाइम तक ये रहे थे, लॉन्गेस्ट भी इनका रहता है, सबसे लंबे टाइम तक जो सेक्रेटरी जनरल थे वो भी कोफी अन्नन ही थे। नेक्स्ट इसके बाद आता है सेकंड क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू है first country to host modern Olympic games. पहला देश जिसने क्या किया था, मॉडर्न ओलंपिक गेम्स को बिगिन होस्ट किया था। तो हम जानते हैं कि पहला मॉडर्न ओलंपिक गेम्स शुरू कब हुआ था। पहला मॉडर्न ओलंपिक गेम्स शुरू हुआ था 1896 में। भारत ने कब कब पार्टिसिपेट किया था ओलंपिक गेम्स में, वो था 1900 में। किसने किया था? ब्रिटिश इंडिया ने किया था। ये क्या है, ये आप फैक्ट्स याद रखिएगा, ठीक है। तो कहाँ पे हुआ था? ग्रीस में हुआ था। ग्रीस में कहाँ पे जगह है? एथेंस शहर पर, ठीक है। स्टार्ट पहले भी हुआ था, लेकिन क्या हुआ था, फ्रांस की कोशिशों के बाद दोबारा से इसको शुरू किया था एथेंस के शहर में, ग्रीस में है जो कि, ठीक है। ग्रीस एक यूरोपीय देश है। तीसरा क्वेश्चन है which is the smallest continent among the following. इनमें से सबसे जो स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट है वो कौन सा? ऑप्शन है, ऑप्शन है हमारे यूरोप है, अंटार्कटिका है, ऑस्ट्रेलिया है, एशिया। तो हम जानते हैं स्मॉलेस्ट है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। स्मॉलेस्ट है हमारा Asia. Option C is the right answer.
फोर्थ है, क्वेश्चन नंबर फोर है, which is the largest fresh water lake in the world? Which is the largest fresh water lake in the world? Largest fresh water lake in the world कौन सी है? लेक सुपीरियर, याद रखना, Lake Superior is the largest fresh water lake in the world. Bharat में पूछा जाए, भारत में कौन सी लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है, वो है आपकी वुलर झील। वुलर झील कहाँ पे है? जम्मू और कश्मीर में। ये भारत में क्या है, इंडिया में क्या है, लार्जेस्ट है, largest, India's largest fresh water, fresh water lake. ये आपको क्या रखना है, याद रखना है, ठीक। इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। क्वेश्चन नंबर फाइव है, where is the Angkor Wat temple is located? ये क्या है, सबसे बड़ा मंदिर है विश्व का, अभी तक का सबसे बड़ा मंदिर है। ये कहाँ पे है? कंबोडिया में है, ठीक है। अब आप लोग कमेंट में बताएंगे कि कंबोडिया की कैपिटल क्या है, या फिर आप इनकी सभी की कैपिटल्स बताना। लाओस की कैपिटल क्या है, इंडिया की कैपिटल क्या है, नेपाल की कैपिटल क्या है। खैर इंडिया की तो पता ही होगी, तो आपको लाओस का कैपिटल बताना है, लाओस का कैपिटल बताना है। इसका एक फैक्ट मैं बता देता हूं आपको, ये एक लैंड लॉक्ड कंट्री है। लैंड लॉक्ड कंट्री क्या होता है? Land locked country, land locked countries क्या होती हैं? वो कंट्रीज होती हैं जिस जहां पे क्या हो, क्या है, आ, कोई भी बॉर्डर क्या है किसी भी मेजर कॉन्टिन ओशियन से क्या है टच नहीं करती है, यानी कि कोई भी आपका सी रूट अवेलेबल नहीं है, पूरी तरीके से क्या चारों दिशाओं से घिरा हुआ है, किससे? लैंड से, जैसा कि बताया गया लैंड लॉक्ड, ठीक है। इसके बाद आता है हमारा अगला question, question number six, first Muslim president of India, ये कौन थे? First Muslim president of India, पहले मुस्लिम राष्ट्रपति भारत के, तो ये थे, ऑप्शन देख लेते हैं, doctor Zakir Hussain, doctor APJ Abdul Kalam, M Hidayatullah और संजीवा नीलम संजीवा रेड्डी। ऑप्शन नहीं है, गैस कीजिए, पता है आपको तो कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। इसका जो कमेंट करते रहिएगा इस पे, जो भी आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं, जो आपको मालूम है, ठीक है। इसका जो सही आंसर है वो है ए, डॉक्टर जाकिर हुसैन। अच्छा, इनके बाद इनके बारे में एक चीज और याद रखिए, ये क्या थे? Only president, only president to die on office, मतलब कि इनका क्या है कि जब ये राष्ट्रपति थे, प्रेसिडेंट रहते हुए क्या हुआ था, इनका देहांत हो गया था, ठीक है। तो पूछा जाता है कि कौन से ऐसे राष्ट्रपति हैं जो अपने प्रेसिडेंट रहते हुए हुए जिनका निधन हो गया था। इसके बाद जानते ही हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को हम लोग जानते हैं, मिसाइल मैन के नाम से जानते हैं, मिसाइल मैन के नाम से जानते हैं। इस इन पे अभी रिसेंटली एक वेब सीरीज भी शायद आई है, द रॉकेट बॉयज करके, ठीक है, रॉकेट बॉयज करके, ठीक है, रॉकेट बॉयज करके भी है, रॉकेट बॉयज करके। तो आप देख सकते हैं उसमें दिखाया गया है बेसिकली कि इसरो जो आज एक मेजर स्पेस कंपनी बन चुकी है एक तरीके से, ठीक है, वो बिगिन कहाँ से हुआ था, कैसे हुआ था। इसके बाद क्या होता है, एम संजीवा रेड्डी, इनके बारे में क्या जानना है, इनके बारे में इतना याद रखना, क्या याद रखना, इनके बारे में इतना याद रखना कि ये क्या हुए थे, अनअपोज्ड इलेक्टेड प्रेसिडेंट हुए थे। मतलब कि भाई साहब जब ये सर खड़े हुए थे तो इनके विरोध में कोई भी क्या था, प्रतिद्वंदी नहीं था। तो याद क्या रखना है, क्वेश्चन ये पूछा जाता है, who among the following is the president who was elected unopposed, ठीक है, या अनअपोज्ड इलेक्टेड प्रेसिडेंट कौन सा है, वो थे नीलम संजीवा रेड्डी। ये भी आपको इसके अलावा फैक्ट्स याद रखने हैं। चलिए आ जाते हैं question number seven. Question number seven कहता है कि who is the first Indian to win Rajiv Gandhi Khel Ratna. पहली बात आ जाती है राजीव गांधी खेल रत्न का भी रिसेंटली नाम बदला गया है, तो नया नाम क्या है, अब नाम हो गया इसका मेजर ध्यानचंद खेल पुरस्कार, खेल रत्न अवार्ड। अब आपको कमेंट में यह बताना है कि नेशनल स्पोर्ट्स डे कब मनाया जाता है। कमेंट में आपको यह बताना है नेशनल स्पोर्ट्स डे कब मनाया जाता है। कारण मैं बना बता देता हूं कि क्यों मनाया जाता है। नेशनल स्पोर्ट्स डे बेसिकली मनाया जाता है मेजर ध्यानचंद जी के बर्थ एनिवर्सरी को ही मनाया जाता है, राष्ट्रीय खेल दिवस, ठीक है। अब आपको कमेंट में ये बताना है कि क्यों मनाया जाता है। इसके अलावा ये कौन सा गेम खेलते थे ये आपको याद रखना है, हॉकी खेलते थे। चलिए आ जाते हैं राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पहला किसको मिला था, वो मिला था विश्वनाथ आनंद को। ये कौन सा गेम से संबंधित है, गेम है चेस, चेस, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे अगला क्वेश्चन है, question number eight, Annie Besant from which of the following organisation in India. मतलब ये पूछा गया है एनी बेसेंट एक जो फ्रीडम फाइटर थी, इन्होंने भारत में कौन सी संगठन का स्थापना किया था। तो ऑप्शन है होम रूल लीग, फोनिक्स आश्रम, Brahmo Samaj, theosophical society. Theosophical society. तो आपको क्या क्या है कि एनी बेसेंट ने कौन सी ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म की थी, तो एनी बेसेंट ने जो किया था वो किया था होम रूल लीग किया था अप्रैल अप्रैल 1916 में, कहां पे, मद्रास में, मद्रास में। अब आपको ये बताना है कमेंट में कि मद्रास का नया नाम क्या है, मतलब प्रेजेंट डेट में मद्रास किसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। फिनिक्स आश्रम, फिनिक्स आश्रम बनाया था, फिनिक्स आश्रम था महात्मा गांधी से संबंधित है, राष्ट्रपिता से संबंधित है, एम जी गांधी से, महात्मा गांधी से। ब्रह्मो समाज संबंधित है राजा राम मोहन रॉय। अब आपको बताना है कि राजा राम मोहन रॉय में ने ब्रह्मो समाज की स्थापना किस वर्ष में की थी? In which year Raja Ram Mohan Roy have founded founded the या फाउंडेड द ब्रह्मो समाज। ठीक है, ये आपको क्या करना है, कमेंट में बताना है जल्दी जल्दी। अगला क्वेश्चन है हमारा, नाइन्थ क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है who is the first Indian to receive Man Booker award. सीधी सी बात है, ये पूछा गया कि फर्स्ट इंडियन कौन है जिसको मैन बुकर प्राइज मिला। मैन बुकर प्राइज किसके लिए मिलता है? लिटरेचर के लिए, मतलब कि भैया ऑथर या राइटर होना चाहिए उसके लिए मिलेगा। जैसा कि आप ऑप्शन भी देख सकते हो, सलमान रश्दी, वी एस नायपॉल, झुम्पा लहरी, अरुंधति रॉय। तो इसका देखो डायरेक्ट आंसर आपको पता होना चाहिए जब भी ऐसा क्वेश्चन आए स्टैटिक का, अरुंधति रॉय है। पुस्तक पुस्तक कौन सी थी, किस बुक के लिए इनको मैन बुकर पुरस्कार मिला था? वो मिला था the God of Small Things. ये भी क्या है आपको याद रखना, मैन मैन बुकर प्राइज किस बुक के लिए एग्जैक्टली मिला था अरुंधति रॉय को, तो वो बुक थी the the God of Small Thing, the God of Small Thing. ठीक है, चलिए अगला आते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Aarti Shah is associated with which state? Aarti Shah किस किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन है, ऑप्शन वन है स्विमिंग, ऑप्शन बी है बैडमिंटन, ऑप्शन सी है क्रिकेट, ऑप्शन डी है हमारा कौन सा, ब्रिज। ठीक है, ब्रिज। तो इसका आंसर है ए सही, मतलब कि स्विमिंग से संबंधित। और याद रखना आरती शाह क्या थी? फर्स्ट इंडियन वुमेन, प्रथम भारतीय महिला थी, first Indian women to cross English Channel. English Channel को क्या करती थी? पास करने वाली प्रथम महिला थी। अब इंग्लिश चैनल किसके किसके मध्य आता है? इंग्लिश चैनल आता है यूनाइटेड किंगडम यूके और और फ्रांस के बीच में आता है। ठीक है, यूके यानी कि ये अपना ब्रिटेन। इंग्लिश चैनल कहां पे? इंग्लिश चैनल है यूके और फ्रांस के बीच में। इसको क्या किया था? तैर के पार किया था। ठीक है, ठीक है, अच्छा नहीं याद आता है तो रिसेंट में एक इससे रिलेटेड मूवी भी आई थी, शायद तड़प मूवी थी, उसमें दिखाया भी गया था इंग्लिश चैनल के थ्रू अपना जो हीरो होता है वो पागलपंती दिखाता है, पास करता है उसको। ठीक है, क्योंकि पानी बहुत ठंडा रहता है। ठीक, तो ऐसा नहीं करना है। आ जाते हैं इलेवेंथ पे। क्वेश्चन नंबर इलेवन कहता है what is the position of Indian Paralympic Games. Recently क्या हुआ था, ओलंपिक्स और पैरालंपिक्स गेम कहाँ पे हुए थे? टोक्यो में हुए थे। तो ओलंपिक्स में तो ठीक है एक गोल्ड मेडल आया था, हमारे नीरज चोपड़ा जी लाए थे, किसमें, वो आपको कमेंट करना है। क्वेश्चंस जो भी मैं बता रहा हूँ कमेंट करना है, उसको नोट करते आ, कमेंट करते रहिएगा। ठीक है, ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम कमेंट कीजिएगा ताकि क्या है ऐसे ही और अच्छे सेशंस ला, लाए जा सके MNS examination के लिए। ठीक है, तो इसमें क्या है, कौन सा रैंक आया था? रैंक आया था हमारा चौबीसवां रैंक आया था। और ओलंपिक गेम्स में क्या रैंक आया था इस बार?
ओलंपिक्स में जो भारत इंडिया का रैंक था वो था 48, यानी कि आपको याद क्या करना है, 24 का दुगना। पैरालंपिक्स गेम संबंधित होता है, उन एथ, वो एथलीट्स पार्टिसिपेट करते हैं जो क्या होते हैं फिजिकली हैंडीकैप्ड या कोई उनको फिजिकली प्रॉब्लम होती है बेसिकली, ठीक है। गोल्ड मेडल भी बहुत आए थे इसमें, 7 के लगभग आए थे, और मेडल टैली में इस बार हम लोगों ने प्रीवियस ईयर्स के सभी रिकॉर्ड्स को तोड़ा है। तो जाहिर सी बात हम लोगों ने क्या किया है, रैंकिंग भी इंप्रूव कर ली है। अब हमारा क्वेश्चन नंबर है 12, आराम से पढ़ते हैं। अजंता केव्स is situated at, मतलब ये पूछा गया है कि अजंता केव्स कहाँ है। ऑप्शंस आप एक बार देख लीजिए और कमेंट में कीजिए इसका आंसर क्या होगा, फिर मैं बताता हूं। इसका आंसर ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन ए है हमारा उत्तर प्रदेश, दूसरा है ऑप्शन महाराष्ट्र, तीसरा है मध्य प्रदेश और कर्नाटक। अब जल्दी से एक काम और कीजिएगा, इन सभी की कैपिटल्स क्या हैं वो आपको क्या करना है, कमेंट में बताना है। सभी स्टेट्स का कैपिटल आपको क्या करना है, कमेंट में बताना है कि कौन कौन किसकी क्या क्या कैपिटल है, ठीक है। कमेंट में बताना है कि कौन कौन सी किसकी कैपिटल है। चलिए आ जाते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या है, अजंता केव्स कहाँ पे है, तो कोई बच्चा भी बता देगा कि महाराष्ट्र में है अजंता केव्स, ठीक है, महाराष्ट्र में। तो ऐसे करते रहिए क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आता है कि तेनजिंग नोर्गे अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? तेनजिंग नोर्गे अवार्ड किस is given in which field, मतलब कि किस क्षेत्र में तेनजिंग नोर्गे पुरस्कार दिया जाता है। वो दिया जाता है हमारा, जानते हैं ये व्यक्ति कौन थे, ये क्या थे, First man to climb Mount Everest. ये क्या थे, ये एक माउंटेनियर थे जो कहां पे चढ़े थे, ठीक है, ये चढ़े थे माउंट एवरेस्ट में, जो कि क्या है, पृथ्वी की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है, ठीक है। चलिए इनके इनके लिए एक अवार्ड दिया जाता है, वो एडवेंचर के लिए दिया जाता है। फुटबॉल नहीं होगा, स्कीइंग नहीं होगा, जूडो तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। तो याद रखना है तेनजिंग नोर्गे क्या थे, एक पर्वतारोही थे, पर्वतारोही थे, माउंटेनियर थे, माउंटेनियर थे, ठीक है, जिन्होंने क्या किया था, फर्स्ट पहले व्यक्ति थे जिन्होंने, इनके साथ एक व्यक्ति और थे, ठीक है। वो क्या करना है, एज यूजुअल आपको कमेंट में बता देना है कि जो तेनजिंग नोर्गे के साथ जो एक और व्यक्ति गए थे माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने, यानी कि माउंट एवरेस्ट को फतेह करने, वो कौन थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा आता है Kunjikol waterfall is in which state. Kunjikol waterfall कहाँ पे है? अब अब अगर आपने पढ़ा होगा तो बता दोगे कहाँ पे कुंजीकुल वाटरफॉल, कर्नाटक में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुंजीकुल वाटरफॉल कहाँ पे है? झरना है बेसिकली, वाटरफॉल क्या कर्नाटक में, ठीक है, घूमने वूमने जाना बढ़िया जगह है। नेक्स्ट है, which among the following is deepest lake in the world. भैया अभी ये इसमें क्वेश्चन का पूछा गया, एक बार आप लोग क्या करो, खुद से अटेम्प्ट करो कि इसमें क्या होगा, कमेंट करना है एज यूजुअल, ठीक है। डीपेस्ट लेक, डीपेस्ट लेक पूछा गया, सबसे गहरी झील कौन सी है? तो ऑप्शन है टिटिकाका, सुपीरियर, बेकाल। देखो ये तो नहीं होगा क्योंकि अभी हमने एक क्वेश्चन ऊपर करा दिया कि ये क्या है, सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है दुनिया की, ठीक है, तो ये ऑप्शन हमने क्या कर दिया, काट दिया। डल लेक, अब ये आपका क्या है, तीन ऑप्शन बचे हैं, ठीक है, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। डल लेक कहाँ पे है? जम्मू और कश्मीर में, जिसमें क्या है, टूरिज्म के लिए अच्छा स्पॉट है बेसिकली। डल लेक कहाँ पे है? जम्मू और कश्मीर राज्य में। अब बचे कितने ऑप्शन, देखो इंडिया का नहीं है डीपेस्ट में, ठीक है, गहरे में। अब ऑप्शन बचे हमारे पास लेक बैकाल और टिटिकाका। ये क्या है, ये मैं ये बता रहा हूँ कि आपको कैसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट भी कैसे करना है लॉजिकल वे में, आपको अगर नहीं पता है, ठीक है। दो आपके क्या हो गए, बा, बाहर हो गए, सुपीरियर बाहर हो गया और डल लेक हो गया। अब बचा कौन कौन से दो ऑप्शन, टिटिकाका बचा और बेकाल बचा। तो टिटिकाका क्या है आपका, क्या है, इंडीज पर्वत श्रृंखला में ये आती है जी, ठीक है, टिटिकाका जगह ये नहीं है, तो ऑप्शन इसका कौन सा बचा, लेक बेकाल। अब लेक बेकाल कहाँ पे है ये भी जान लो, लेक बेकाल है रशिया में। लेक बेकाल कहाँ पे है? रशिया में, याद रखना। लेक बेकाल जो दुनिया की सबसे डीपेस्ट लेक है, कहाँ पे है? रशिया में। अच्छे से पढ़ो और कमेंट करते रहो। नेक्स्ट इसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा लीरा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 16। बहुत जल्दी आ गए हम लोग क्वेश्चन नंबर 16 पे। 16 नंबर क्वेश्चन कहता है lira is the currency of which country. Lira किस देश की मुद्रा है? जैसे भारत में हम लोग क्या करते हैं, रुपए यूज करते, पैसा एक जमाने में यूज करते थे। बांग्लादेश टका यूज कर रहा है अभी, ठीक है। पाकिस्तान क्या कर रहा है, पाकिस्तानी रुपया यूज करता है। भूटान करता है नगुलट्रम। तो उसी तरीके से बताना है लीरा कहाँ की करेंसी है। लीरा करेंसी इंडिया की बिल्कुल नहीं है, पाकिस्तान की बताई दिया नहीं है, दो बचे। सऊदी ये भी नहीं है, बचा option lira is the right answer, answer B. 16 का बी हो गया, ठीक है। खुद से एक बार जरूर अटेम्प्ट करना किसी भी क्वेश्चन को और कमेंट करते रहना उस पर, ठीक। इसके बाद क्या है, और सेशन अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक भी कर सकते हो आप इसमें, ताकि क्या है ऐसे ही हम लोग क्या करें और इसकी सीरीज या पार्ट्स लेते आए। अच्छा चलिए आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पे। क्वेश्चन नंबर 17 हमारा कहता है कि first European to invade Indian soil, Indian soil को इन्वेड करने वाला पहला यूरोपीय कौन था? तो ये भैया थे हमारे अलेक्जेंडर द ग्रेट, ठीक है। ये कहां से आए थे? ये ग्रीस से आ रहे थे, बड़ा दूर से आए थे।
ग्रीस से आ रहे थे, जिसको हम लोग यूनान भी बोलते हैं, यूनान से आ रहे थे। क्या था? यूरोपीय देश था। मोहम्मद गौरी नहीं है, ठीक है, ये नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ठीक है। अब इनके बारे में जान लेते हैं। करजन साहब, करजन साहब वो व्यक्ति थे जिन्होंने क्या किया था, 1905 में पार्टीशन के लिए बोला था, पार्टीशन ऑफ बंगाल के लिए बोला था। हाँ जी बिल्कुल, बंगाल का जो विभाजन हुआ था वो बोलने वाले यही व्यक्ति थे, करजन। नहीं तो क्या होता आज की डेट में जो हम लोग बांग्लादेश देश भी देखते हैं वो भी ना होता, ठीक, वो क्या होता, पूरा बंगाल होता एक। नेक्स्ट है, शुरुआत यही करके गए थे पार्टीशन की, फिर उसके बाद पाकिस्तान की मांग उठी और कहानी इकहत्तर तक पहुंची। इकहत्तर में हमने लिबरेट किया और उसको एक नया नाम दे दिया। क्या नाम दे दिया? Bangladesh. First women to receive Ashoka Chakra. Ashoka Chakra जीतने वाली प्रथम महिला कौन है? अच्छा, पहली बात तो ये बताना है आपको कमेंट करके, अशोक चक्र क्या है, गैलेंट्री अवार्ड किस समय किस क्षेत्र में गैलेंट्री अवार्ड है बता दे रहा हूं, लेकिन आपको ये बताना है कि वॉर टाइम दिया जाता है या पीस टाइम में दिया जाता है, ठीक है। तो पहली महिला कौन थी जिनको अशोक चक्र मिला था? वो मिला था नीरजा भानोत को। नीरजा भानोत को, यहाँ पे नीरज भानोत नहीं होगा, ए और होगा, नीरजा, नीरजा भानोत, सॉरी, ठीक है, नीरजा भानोत को मिला था क्या? अशोक चक्र मिला था। इन पे एक मूवी बनी है, नीरजा नाम से एक मूवी भी बनी है, ठीक है, नीरजा नाम से एक बायोपिक बनी है जिसमें एक्ट्रेस कौन सी है, अरे देखी होगी, सोनम कपूर है, सोनम कपूर, ठीक है, एक्ट्रेस जो मेन लीड प्ले किया वो किया किसने? सोनम कपूर ने, याद रखना इसको। किरण बेदी, इनको बोला जाता है क्या? फर्स्ट आईपीएस, भारत की जो प्रथम आईपीएस अधिकारी हैं, ठीक है, first women IPS, sorry sorry sorry, ये क्या है, महिला आईपीएस है, वो first women IPS, first women IPS. Aarti Shah देखो अभी बता ही दिया था ऊपर वाले क्वेश्चन में। अवनी चतुर्वेदी क्या है ये आपको बताना है एज यूजुअल, ठीक है। अच्छा, अगला, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कहता है, क्वेश्चन नंबर 19 हमारा कहता है कि Ramganga national park is the new name of. Ramganga जो राष्ट्रीय उद्यान जो नेशनल पार्क है, ये नया नाम किसका है? जिम कॉर्बेट का, ठीक है, बहुत बार इसको बता दिया है। कान्हा नेशनल पार्क कहाँ पे है? एमपी में, याद रखना। पेंच कहाँ पे है? एमपी में। मानस कहाँ पे है? एमपी में। अरे गधो, ये देखो यहाँ पे है, आसाम में है, ठीक है बच्चों, कहाँ पे है? आसाम में।
मानस नेशनल पार्क कहाँ पे है? आसाम में। अच्छा, जिम कॉर्बेट कहाँ पे है? उत्तराखंड में। इसका उत्तराखंड, अब ये वो वाला मत समझना यूके, ये अपना देश वाला है, उत्तराखंड को लिख दिया शॉर्ट में, ठीक है, यूके वाला। अच्छा, इसका पहले क्या नाम था? पहले नाम था हेली नेशनल पार्क, जो कि क्या है, देश का पहला राष्ट्रीय उद्यान भी है, हेली नेशनल पार्क। ये क्या है? देश का पहला राष्ट्रीय उद्यान भी है, फर्स्ट नेशनल पार्क है, देश का पहला national park Hailey national park, जिसका दूसरा नाम क्या था? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। और हाल ही में इसका नाम क्या किया गया नया? रामगंगा नेशनल पार्क। क्यों किया गया? क्योंकि रामगंगा नाम की नदी वहां से निकलती है, ठीक है, इसलिए इसका नया नाम ये दे दिया गया। चलिए आ जाते हैं, Reita Faria was the first Indian lady to become. अब बताओ ये कौन सा है, पहले कमेंट करना है कौन सा है। Reita Faria was the first Indian lady to become, क्या वो फर्स्ट इंडियन लेडी है जो मिस यूनिवर्स बनी थी, या मिस इंडिया, या मिस वर्ल्ड, या मिस एशिया? इसमें कौन है? मिस वर्ल्ड, ठीक है, कौन थी? मिस वर्ल्ड बनी थी। मिस यूनिवर्स कौन बनी थी पहली? सुष्मिता सेन। सुष्मिता सेन कब बनी थी? 2000 में, ठीक है, याद रखना ये। इसके बाद दूसरी कौन बनी थी? लारा दत्ता, ठीक है। और अभी रिसेंट में कौन बनी है? रिसेंट में कौन बनी है अभी मिस यूनिवर्स? हरनाज संधू। हरनाज संधू ये कब बनी है? 2021 में, ठीक है, 2021 में बनी है। चलिए इसके बाद आ जाते हैं अगला question, question number 21। Question number 21 book कहता है कि what is the full form of ICBM. ICBM का फुल फॉर्म बताना है, तो एक बार आप ऑप्शन पढ़ लीजिए। पहला ऑप्शन है इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, ऑप्शन बी है इंडियन कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, ये तो फालतू का ऑप्शन हटाओ। इंटर कंट्री बैलिस्टिक मिसाइल, ये भी कंफ्यूज कर रहा है, नहीं है वो नहीं होगा। इंडियन कॉन्फिडेंशियल बैलिस्टिक मिसाइल, भैया ऐसी कौन सी मिसाइल है जो कॉन्फिडेंशियल है, हटाओ, ये आपका कौन सा होगा? A option is the right answer, ठीक है। इसके बाद अगला है 22, first women prime minister of a country. ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि प्रथम महिला जो कि क्या है, प्रधानमंत्री बनी हो किसी भी देश की, ये पढ़ लेना, किसी भी देश की बनी हो, किसी ऑफ अ कंट्री, किसी भी देश की। तो भारत की कौन है? भारत की तो इंडिया की तो कौन है? इंदिरा गांधी, ठीक है। ये कहाँ की है? ये यूनाइटेड किंगडम यानी कि आपकी ब्रिटेन की प्रथम महिला प्राइम मिनिस्टर है, लेकिन दोनों नहीं है, इन दोनों लोगों से पहले कौन बना था? एस भंडारनायका। ये बन थी first women prime minister of a country. किसी भी देश की, दुनिया भर के किसी भी देश की जो प्रथम प्राइम मिनिस्टर बनी थी वो बनी थी एस भंडारनायक। देश का नाम क्या था? श्रीलंका की बनी थी। याद रखना, ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सभी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, और जो अलग से बता रहा हूं या जो कमेंट करने के लिए कह रहा हूं वो भी कमेंट करते रहिएगा, ठीक। इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है question number 23, first country to make a constitution. बताओ पहला देश जिसने संविधान बनाया हो? भारत। भारत आजादी बहुत बाद में हुआ था। ब्रिटेन, ब्रिटेन का अनरिटन, ब्रिटेन का अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, अनलिख, अलिखित संविधान है। जब लिखा ही नहीं गया तो बनाया कैसे, इनका भी नहीं होगा। इसका होगा यूएसए। कब बनाया था याद रखना, 1779 में। और पहले राष्ट्रपति कौन थे? पहले राष्ट्रपति अमेरिका के थे वॉशिंगटन, जॉर्ज वॉशिंगटन। कौन थे? जॉर्ज वॉशिंगटन। इनको भी आजादी लेनी पड़ी थी, किससे? ब्रिटेन से। सब गुलाम थे, फ्रांस नहीं था गुलाम, ठीक है, यूएस गुलाम हो गया था, भारत काफी देर में हुआ था अपना देश आजाद। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24 कि Mount Everest is part of, Mount Everest किसका पार्ट है? शिवालिक का है। ऑप्शन बी आपका नेपाल का, नेपाल का है। C option Ladakh, D option Pir Panjal. तो ऑप्शन देख के आप क्या कर सकते हो, ये हटा दो, शिवालिक नहीं होगा, लद्दाख नहीं होगा, ठीक है, पीर पंजाल नहीं होगा, क्योंकि पीर पंजाल कहाँ पे मिलता है? जस्कर, पीर पंजाल, लद्दाख, काराकोरम, ये सब आपको कहाँ पे मिलती हैं? ये सब आपको मिलते हैं जम्मू और कश्मीर में। शिवालिक में क्या, शिवालिक कहाँ पे मिलता है? हिमालय का शिवालिक हिस्सा क्या होता है, जिसको तिब्बत वाला जो हिस्सा होता है उसको शिवालिक बोलते हैं, या ग्रेटर हिमालय को बोलते हैं। तो नेपाल हिमालय में कौन सा मिलता है आप? हमारा इस माउंट एवरेस्ट है, नेपाल हिमालय का हिस्सा है माउंट एवरेस्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 और आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन क्या है? ये तो बहुत सरल सा क्वेश्चन है। आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन 25 वाला, 25 या 26 ही कर लेते हैं, 26 कर लेते हैं, दोनों ही कर लेते हैं। Sundarban delta, largest delta in the world, पहला प्रश्न तो यही बन गया। ये पूछा जाता है कि दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है, आंसर आपका हो जाएगा सुंदरबन डेल्टा, ठीक है। अब आपको ये बताना ये है कहाँ पे, ये है आपका पश्चिम बंगाल में। और किस नदी पे बनता है? ये बनता है गंगा नदी से। गंगा नदी से ही आपका क्या बनता है? डेल्टा बनता है। अब डेल्टा क्या होता है वो किसी अगले क्लास में बताएंगे, ठीक है। डेल्टा क्या बनता है? जब एक नदी समुद्र से मिलती है जिस जगह पे, जैसे ये हो गया अपना समंदर, ये एक नदी आ रही है ठक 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 ऐसे तैरते हुए, और जो यहाँ पे पानी मिक्स होगा यहाँ पे एक दलदलीय क्षेत्र बन जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं क्या? डेल्टा। क्योंकि नदी क्या करती है, कई सारा बालू और मिट्टी लेके चलती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 26 हमारा है कि which Indian state has longest coast line. Longest coast line किसकी है? तो याद रखना गुजरात की है। और प्रीवियस वाले उसमें क्या कराया था कि भारत के कितने राज्यों की जल सीमा या फिर कोस्ट लाइन लगती है। ठीक है, तो ये था आज का सेशन, और लाइक या सब्सक्राइब करते रहिए ताकि ऐसे और आपको क्या करें सेशंस आते रहें। ठीक है, जय हिंद।
जहां बनते हैं देश के गौरव। इंडिया का एकमात्र ऐसा कोचिंग इंस्टीट्यूट जहां कैडेट्स को ट्रेन किया जाता है आने वाले डिफेंस एग्जाम के अनुसार। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का, तो आज ही ज्वाइन करें trishul defence academy.